आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके पास है कोई Redmi या फिर Mi का फ़ोन और यहाँ पर आपको अपने फ़ोन में प्रॉब्लम आ रही है, यहाँ पर आपका बैक बटन हाइड हो चुका है, यानी कि बैक बटन आपको शो नहीं होता है, या फिर आपको तीनों बटन्स जो होते हैं नेविगेशन बटन्स आपको यहाँ पर शो नहीं हो रहे हैं, तो आप नेविगेशन बटन्स या फिर अपने बैक बटन को यहाँ पर वापस कैसे ला सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। आपको यहाँ पर इसके लिए सबसे पहले अपने फ़ोन में सेटिंग्स में जाना है और सेटिंग्स में आने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करके एक ऑप्शन यहाँ पर मिलेगा होम स्क्रीन के नाम से, या फिर आपके फ़ोन में होगा होम स्क्रीन एंड वॉलपेपर। तो यहाँ पर होम स्क्रीन पर क्लिक करेंगे। अब क्लिक करने के बाद एक ऑप्शन आपको मिलेगा यहाँ पर सिस्टम नेविगेशन। आपको अगर ये ऑप्शन नहीं मिलता है तो सेटिंग्स में ऊपर आप डायरेक्टली सर्च कर सकते हैं और होम स्क्रीन में आपको ये ऑप्शन इजीली मिल जाएगा, तो इस पर आप क्लिक करिए। अब क्लिक करने के बाद आपकी सिस्टम नेविगेशन सेटिंग्स में दो ऑप्शन आपको मिलेंगे, बटन्स और एक ऑप्शन आपको मिलेगा जेस्टर्स। तो यहाँ पर आपका गलती से या फिर आपने जेस्टर्स को सेलेक्ट किया होगा तो बैक बटन यानी कि बटन्स को यूज करने के लिए बटन्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और क्लिक करते ही आप देख सकते हैं नीचे के बटन्स आपके यहाँ पर अब शो होने लग जाएंगे और आपका बैक बटन आप देख सकते हैं वापस आ जाएगा। बैक बटन को लेफ्ट में लाने के लिए मिरर बटन्स को आप डिसेबल कर दीजिए और राइट में लाने के लिए आपको इसे ऑन कर देना है। तो इस तरह से आप ये प्रॉब्लम ठीक कर सकते हैं अगर आपके फ़ोन में आपको बैक बटन शो नहीं होता है। तो वीडियो अगर आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।